नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Intelligent Investment चैनल में स्वागत है। तो आज का वीडियो में देखेंगे एक मार्च यानी मंडे को Stock Market का क्या हाल रहेगा, Nifty Nifty Bank इंट्राडे, और आप कौन से शेयर स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी ले सकते हो, और खासकर वो लोग जो इंट्राडे शॉर्ट सेलिंग करना चाहते हैं ऑप्शन Market, तो उनके लिए बहुत अच्छा वीडियो है। ये देखिए, अगर आप नए हो तो देखिए रेगुलर वीडियो देखो। जैसे मैं आपको बताता हूँ ऑप्शन Market में जो मैं बाई प्राइस बताना चाहिए या फिर कॉल, जो कॉल और पुट होता है, जितना मैं प्राइस बताता हूँ उसी प्राइस में आपको बाय करना है या फिर सेल करना है, कम या ज़्यादा नहीं। और अगर आपको कोई डाउट आता है या फिर आपको मान लीजिए इतना कुछ नॉलेज ही नहीं ऑप्शन Market, तो थोड़े दिन एनालिसिस कीजिए, वीडियो हमारा देखिए। इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं, ना ही मैं बाकी यूट्यूबर की तरह आपको टेक्निकल एनालिसिस में जो चार्ट है इतना नॉलेज दे देता हूँ, वो तो कुछ काम का तो होता नहीं, आपने देखा तो होगा, ज़्यादातर फेल ही होती। इससे पहले एक दिन का वीडियो मैंने जो बनाया था तब मैंने आपको बताया था कि कम से कम Nifty दो परसेंट तक गिरने वाली है, कम से कम बता रहा था, और Nifty भी मैंने बताई थी, और जो शेयर बताए थे वो ज़्यादातर शॉर्ट सेलिंग और ऑप्शन Market में मैंने पुट बताया था। आप चाहो तो यकीन नहीं हो तो एक वो वीडियो देख सकते हो जो आज का मैंने बनाई। तो यहाँ हम देखेंगे शेर खान एप्लीकेशन। ये देखिए शेर खान का इंटरफेस अच्छा है और टेक्निकल एनालिसिस के लिए ऑप्शन Market के लिए यूज़ करते करता हूँ सिर्फ। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर मैंने यही कहा है कि intraday short selling option market हो गया या फिर डिलीवरी में, तो Upstox या फिर ज़ीरोधा दो एप्लीकेशन अच्छे, उसी से आप बाय और सेल कीजिए। अगर आप नए हो, आपको टैक्सेस का नॉलेज नहीं है तो वही demet account अच्छे है क्योंकि वो जीरो ब्रोकरेज है, टैक्सेस नहीं होते। अगर आपने अकाउंट ओपन नहीं किया Upstox का तो नीचे दिए हुए लिंक से वो अपन आप अकाउंट ओपन कर सकती है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो हम देखेंगे Nifty सेंसेक्स और Nifty Bank जितना मैंने कहा था उससे दो गुना गिर गए, क्योंकि एशियन Market अगर आप नीचे जाते हो तो यह आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा गिर चुका है। जापान हो गया, एसएससी इंडेक्स हो गया, फिर हांगकांग, यहाँ आप देख सकते हो उस साइड में अगर यह देख सकते हो तीन से पाँच परसेंट तक लगभग गिर चुका है। अमेरिकन Market इससे पहले भी गिर चुका था। और यूरोपियन Market, अच्छी बात आपके लिए आज यही है, ये देखिए यूरोपियन Market ज़्यादा कुछ नहीं गिरा है अभी तो। तो ये पॉजिटिव सिग्नल मंडे के लिए है। मंडे में Stock Market में उछाल हो सकता है थोड़ा बहुत। जैसे मैंने बताया था कि चौदह हज़ार पाँच सौ के आसपास Nifty आने वाली है, लेकिन आने वाली वीक में बताई थी, लेकिन एक ही दिन में इतना चमत्कार हो गया है। जिन्होंने भी मेरा वीडियो देखा है, पुट का जिन्होंने कॉल लिया है या फिर इंट्राडे जो मैंने स्टॉक सेल के लिए बताए थे, ज़्यादा से ज़्यादा मैंने पंद्रह बीस परसेंट का प्रॉफिट प्रॉफिट बताया था, सॉरी। तो लगभग ऑप्शन Market में तो सौ परसेंट हो गया है, सिर्फ पंद्रह या बीस मिनट के सेशन में सौ परसेंट रिटर्न मिल चुके हैं। और शॉर्ट सेलिंग में तो आपको पता ही है अभी क्या हाल होगा होगा। तो Nifty Bank का हम ऑप्शन Market देखेंगे तो ये देखिए मेरे राय मानो तो थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल लीजिए मंडे को। Market की मूवमेंट देखिए, Market कैसे पता चलता है। देखिए मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा टेक्निकल एनालिसिस नहीं बताऊंगा, वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसके लिए अलग तरह का वीडियो बनाना पड़ेगा। तो ये देखिए आपको क्या बताता हूँ, ये देखिए अभी अमेरिकन Market ओपन नहीं होगा, उसके हिसाब से ग्लोबल Market ज़्यादा से ज़्यादा सिग्नल ओपन होते हैं हमारे लिए। अमेरिकन Market पॉजिटिव से अगर क्लोज होता है या फिर निगेटिव ज़्यादा नहीं गया, S S C, S S G X यानी सिंगापुर Nifty जो ओपन होती है मंडे को, जो हमारे Nifty से पहले होते हैं आधे एक घंटे पहले ही, तो उस हिसाब से आपको अपनी रणनीति बनानी चाहिए। मतलब कि यही कि अगर वो Nifty बढ़ती थोड़ी बहुत तो आपको पॉजिटिव सिग्नल है, अगर कोई न्यूज़ नहीं आता है हमारे गवर्नमेंट या फिर कोई और। तो ये देखिए काफ़ी Nifty Bank और सेंसेक्स और Nifty तीनों एक गिर चुके हैं। तो Nifty Bank अगर मान लीजिए आप थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल लेते हो, मंडे को Market अगर ओपन भी होता है, देखिए थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल लीजिए, ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं, थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक Nifty आसानी से जा सकती है। अगर कोई न्यूज़ नहीं आती है तो Market नहीं गिरता है, तो आप आसानी से देखिए सिर्फ पंद्रह मिनट की स्ट्रेटजी में ना कोई कैंडलस्टिक के मैं गारंटी देता हूँ, करंट प्राइस के हिसाब से लगभग आपका पोर्टफोलियो चालीस से पचास परसेंट रिटर्न आप कमा सकते हैं सिर्फ पंद्रह मिनट की मूवमेंट, यानी नाइन फिफ्टीन से लेकर नाइन थर्टी तक आप पोजीशन होल्ड कीजिए, Nifty Bank बहुत ऊपर जाएगी। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहे हैं फिर फ्लक्चुएट हो गए तो स्टॉप लॉस लगा लीजिए। जब भी आपको प्रॉफिट बुक होगा अपने प्राइस के हिसाब से, मान लीजिए फाइव एट्टी के प्राइस में किसी ने थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल ले लिया है, सिक्स थर्टी सिक्स फिफ्टी के आसपास उसकी प्राइस चली गई, लेकिन जैसे मैंने बताया कि Market का कुछ पता नहीं आ, सकते कि क्या होगा, तो आप स्टॉप लॉस लगा लीजिए टेन रुपीज़ के आसपास, क्योंकि आपको ऑलरेडी प्रॉफिट हो चुका है। ऊपर जाता है तो अच्छी बात है, नीचे जैसे जैसे ऊपर जाता है आप स्टॉप लॉस इंक्रीज कीजिए। सिक्स थर्टी में आपने स्टॉप लॉस लगाया था, Market सेवन हंड्रेड तक आपकी कॉल की प्राइस चली गई, तो सिक्स नाइन्टी का स्टॉप लॉस लगा लीजिए। ऐसे धीरे धीरे करके, लेकिन आपको पोजीशन अपनी स्क्वायर अप करनी है, क्योंकि ये देखिए Market में कब क्या हो पता नहीं चलता। आप ज़्यादा लालच करोगे, सिक्स थर्टी का कॉल सात सौ में चला गया, आठ सौ में चला गया, लेकिन आपको लगता है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक चला जा भी सकता है, लेकिन नीचे आएगा तो ये देखिए सिक्स हंड्रेड नाइन्टी का स्टॉप लॉस लगा है, उतना ही प्रॉफिट होगा। लेकिन उतना ऊपर चला गया आठ सौ, नौ सौ, सात सौ, तो वही सेल कीजिए। तो ये देखिए Nifty का मैंने सिंपली आपको बताया थर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा होगा। लेकिन आपको वेट करना है, Nifty Bank थोड़ी सी बढ़नी चाहिए। कितना बढ़ना चाहिए देखिए, जब भी Nifty Bank ओपन होगी तो ये देखिए थर्टी फाइव थाउजेंड जब तक आएगी तब तभी आपको कॉल लेना है। अगर मान लीजिए निगेटिव से ही ओपनिंग हुई एक या दो परसेंट गिर गए तो देखिए मैक्सिमम मैं आपको बता दूँ Nifty बैंक देखिए थर्टी फोर थाउजेंड तक जानी चाहिए, तब आप ऑप्शन कॉल ले ले सकते हो। लेकिन आपको कॉल की स्ट्रेटजी क्या रही रहेगी, ये देखिए थर्टी फोर थाउजेंड तक अगर Nifty बैंक उसी दिन चली जाती है, ऑब्वियसली आपको थर्टी फोर थाउजेंड का कॉल ही लेना है। उसी दिन आपको प्रॉफिट भी हो सकता है या फिर अगले दिन ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लग सकता है। लेकिन मैं क्रिटिकल कंडीशन बता रहा हूँ, जैसे मैंने अभी बताया क्या होगा अगर Market गिर ही जाता है तो आप थर्टी फाइव फाइव थाउजेंड का कॉल ले लिया, लॉस होगा। तो Market के हिसाब से आप नाइन फिफ्टीन तक वेट कीजिए, Market आपको सिग्नल ज़रूर देगा। थर्टी फोर थाउजेंड नीचे जाता है तो पुट मत लीजिए, थर्टी फोर थाउजेंड का कॉल लीजिए, डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा आपको आधे घंटे तक का वे, वेट करना है। उसके बाद तो अपने आप अपनी पोजीशन आपको एक तो पचास परसेंट का रिटर्न तो आएगा ही, क्योंकि उतना उछल आएगा ही आएगा। नहीं आता है तो ये देखिए स्टॉप लॉस लगाइए मत, थोड़ा वेट कीजिए। मुझे नहीं लगता कि Nifty बैंक ज़्यादा गिरने वाली है। सिर्फ क्रिटिकल कंडीशन में आपको सिर्फ बताए कि किस प्राइस में आपको कॉल लेना है। रही बात है कि देखिए Nifty की, तो Nifty का क्या हाल होगा। देखिए Nifty के अगर करंट कंडीशन का अगर देखें तो चौदह हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास कॉल और पुट की प्राइस, पुट के प्राइस तो डबल हो गई, यानी वन थाउजेंड तक का रिटर्न आ गया। फोर देखिए अगर Stock Market थोड़ा बहुत गिरता है, जैसे आज के दिन के हिसाब से अगर मान लीजिए मंडे में गिर गए तो देखिए फोर्टीन थाउजेंड का आपको कॉल लेना है, क्रिटिकल कंडीशन में आपको बताया रहा आसपास का आपको कॉल लेना है। लेकिन आपको वेट करना है कि Nifty बैंक कम से कम तीन परसेंट गिरनी चाहिए या फिर दो परसेंट भी गिरती है तो कोई बुरी बात नहीं। चौदह दो से लेकर चौदह हज़ार तक का इन बिटवीन कॉल ले सकते हो, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ। उसी दिन तो आपको प्रॉफिट होगा ही होगा, अगर नहीं हुआ तो उसके अगले दिन तो डेफिनेटली होने वाला है। लेकिन करेक्शन की अगर थोड़ा Market ऊपर आता है थोड़ा बहुत तो Nifty कितनी ऊपर जा सकती है। देखिए Nifty चौदह आठ सौ तक ऊपर जाने वाली है या फिर फिफ्टीन थाउजेंड तक टच होने वाली है। तो दोनों ही कंडीशन में आपको प्रॉफिट हो सकता है। सिर्फ आपको करेक्ट टाइम पता होना चाहिए, जैसे मैंने बताया वही टाइम में आपको बाय करना है और सेल करना है। बढ़ता है तब भी आपको वेट करना है कि देखिए चौदह सात सौ तक Nifty बैंक का अगर आप वेट करते हो, देखिए चौदह छः छः सौ पचास तक आपको वेट ही करना है। Nifty बैंक बढ़ते थोड़ा सा बढ़ने दो, बाद में वो सिग्नल आपको बता देंगे कि आपको कॉल ही लेना है। लेकिन मान लीजिए ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं है या फिर Nifty बैंक चौदह हज़ार पाँच सौ के आसपास ही ट्रेड कर रही है, Market पॉजिटिव सिग्नल है, तो ये देखिए पोजीशन मत लो। दोपहर के बाद दो बजे के बाद अगर यूरोपियन Market पॉजिटिव से ओपन होता है तो तब आप पोजीशन ले सकते हो एक दिन आप, लेकिन उसी दिन का कॉल और पुट लेना है।
तो अगला हम देखेंगे स्टॉक के बारे में। देखिए जैसे मैंने एक इसके पहले दिन के वीडियो में बताया था कि IndusInd bank, S B I bank हो गई या फिर रिलायंस का देखिए, तो ये देखिए इनका हाल क्या होगा। तो यहाँ हम Nifty बैंक के देखिए सबसे गिर गए बैंक में अगर देखें तो इंडसइंड बैंक और एस बी आई का। अगर एस बी आई का हम बात करें तो जैसे मैंने बताया था कि देखिए 400 के ऊपर जिन्होंने लिया था, जैसे मैंने बताया था कि इंट्राडे अगर चार सौ फोर हंड्रेड फिफ्टीन के अराउंड जाते हो तो पॉजिटिव सिग्नल है, लेकिन उतना नहीं जाता तो डेफिनेटली शॉर्ट सेलिंग कीजिए। मैंने तो ऐसे ही बताया था कि Market कहाँ भी जाए पॉजिटिव भी चला जाए, लेकिन 415 जब भी एस बी आई क्रॉस करेगी आपको सेल करना है। जैसे मैंने बताया था कि 390 तक नीचे जा सकता है और 400 का तो उतने दिन में नीचे जाता है, लेकिन Market ज़्यादा गिरने की वजह से आप देख सकते हो कितना नीचे चला गया है। तो एस बी आई का इंट्राडे क्या करे, Market अगर देखिए पॉजिटिव से ओपन होता है तो देखिए एस बी आई डेफिनेटली 400 क्रॉस करने वाली है, तो आप इंट्राडे के लिए भी ले सकते हो और स्विंग ट्रेडिंग के लिए। देखिए स्विंग ट्रेडिंग के लिए एस बी आई अच्छी बैंक है, 380 के प्राइस के अराउंड आप ले सकते हो, या फिर करंट प्राइस भी बहुत अच्छी है। एक या दो दिन के लिए बता रहा हूँ प्राइस के फ्लक्चुएशन के हिसाब से। लॉन्ग टर्म की अगर बात करें सेफ प्राइस की बाइंग की, तो 350 के अराउंड ही एस बी आई को लेना चाहिए मेरे हिसाब से। अभी ना लो तो ये अच्छा है, सिर्फ आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है। मान लीजिए Market गिरता है तो एस बी आई कितना नीचे जा सकती है, एस बी आई जा सकती है 350 के अराउंड। अगर आज के दिन जैसे Market गिरा है, अगर आने वाले दिन में भी गिरता है तो 350 तक एस बी आई नीचे जा सकता है, तो उस हिसाब से आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है। रही बात ऑप्शन Market, तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं। जैसे मैंने बताया था कि 400 का पुट लीजिए, डेफिनेटली 68% का तो प्रॉफिट हो चुका है। अब आपको पुट नहीं लेना है। Market अगर पॉजिटिव सिग्नल के साथ ओपन होता है, ये देखिए एक मंथ की एक्सपायरी होती है स्टॉक की, तो आप 400 का डेफिनेटली कॉल लीजिए। सिर्फ मंडे तक वेट कीजिए। मंडे को जब सवा नौ बजे के बाद Market की कंडीशन सेम रहती है, ज़्यादा कुछ फ्लक्चुएशन नहीं होता, गिरता है तो गिरता है, बढ़ता है तो बढ़ता है। मान लीजिए थोड़ा पॉजिटिव ओपन ही हुआ है तो आप 400 के अराउंड का कॉल लीजिए, क्योंकि उतना ही उसका सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है अभी के हिसाब से। और 350 का अगर डाउन जाता है तो वो फर्स्ट सपोर्ट रहेगा, तो इतना मुझे नहीं लगता कि नीचे जाएगा Market को, उसके लिए क्रैश होना पड़ेगा। अभी के हिसाब से नहीं होगा, अभी भी टाइम है। तो आप 400 का कॉल ले सकते हो, लेकिन Market अगर पॉजिटिव ग्रीन सिग्नल है तो। Market अगर निगेटिव है, एस बी आई गिरते तो ये देखिए थ्री हंड्रेड एट्टी या सेवेंटी तक आपको वेट करना है, फिर आप आसानी से कॉल ले लीजिए, कोई ज़रूरत नहीं उस प्राइस का भी आप उसी टाइम में कॉल ले सकते हो, डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होगा। वन मंथ की एक्सपायरी होती है। रही बात ये देखिए एयरलाइंस की, तो यहाँ मैं मैंने रिलायंस निकाला है। तो रिलायंस की अगर बात करें तो जैसे मैंने अभी बताया है कि रिलायंस की अगर बाय प्राइस की बात करें, स्विंग ट्रेडिंग वालों के लिए बता रहा हूँ, तो देखिए 2000 होनी चाहिए, लेकिन करंट प्राइस के हिसाब से बहुत ज़्यादा प्राइस है रिलायंस की। रिलायंस डेफिनेटली देखिए मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि पाँच से दस परसेंट गिरनी चाहिए, ज़्यादा कुछ गिरा नहीं, सिर्फ तीन परसेंट ही गिरा है, यानी अभी भी पाँच परसेंट इसका गिरना बाकी है, पाँच से दस परसेंट के अराउंड। टू थाउजेंड के नीचे का आपको तभी आपको स्विंग ट्रेडिंग खेलनी है और सेल करना है। देखिए टू थाउजेंड वन हंड्रेड तक जब भी ऊपर जाता है तब हमारे स्ट्रेटजी अलग होती है, तो यहाँ आपको अभी सेल करना है, बाय उस प्राइस में और सेल इस प्राइस में। जो शॉर्ट टर्म में लेना चाहते हैं या फिर ज़्यादा Stock Market में इन्वेस्ट नहीं करते तो उनके लिए ही। इंट्राडे के लिए क्या करें थे, ये देखिए इंट्राडे के लिए भी मैं वही कहता हूँ, अगर Market गिर रहा है तो ये रिलायंस का मैं टारगेट खोल देता हूँ कि दो हज़ार का तक नीचे जाएगा, मतलब ये देखिए चार से पाँच परसेंट तक रिलायंस एक दिन में गिर सकता है अगर Market आज की तरह गिर गया तो। अगर Market बढ़ता भी है तब भी ये देखिए अगर न्यूज़ नहीं है तो इक्कीस सौ ज़्यादा से ज़्यादा रिलायंस अभी के हिसाब से जाने वाला है, इक्कीस सौ और मैक्स इक्कीस सौ के इक्कीस सौ पचास के आसपास ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा। तो ऑप्शन Market की बात हम करें, सॉरी यहाँ मैं निकालता हूँ, तो जैसे मैंने बताया था कि इक्कीस सौ का आप पुट लीजिए रिलायंस का, तो ज़्यादा ही बढ़ गया, सिक्सटी सेवन परसेंट बढ़ गए हैं जैसे मैंने पिछली वीडियो में कहा। तो, तो आपको अब क्या करना है, दो हज़ार पचास तक आपको वेट करना है डाउन साइड का, और दो हज़ार का कॉल आपको लेना है। सिर्फ आपको वेट करना है, रिलायंस दो परसेंट और गिरना चाहिए तब आप डेफिनेटली कॉल लीजिए। गारंटी देता हूँ एक ही दिन में लगभग चालीस परसेंट तक आपका कॉल का प्रीमियम बढ़ सकता है। ज़्यादा लालच मत कीजिए क्योंकि Stock Market में ज़्यादा करेक्शन हो रही है, पॉजिटिव प्लस माइनस ज़्यादा हो रही है, नेगेटिव भी, तो उसी प्राइस में आपको बाय करना है। रही बात है देखिए इंडसइंड बैंक की, तो ये देखिए मुझे नहीं लगता कि इतनी ज़्यादा गिरावट आ गई है इंडसइंड बैंक की। जैसे मैंने एक्सपेक्ट किया था कि वन थाउजेंड तक नीचे गिरना चाहिए इंडसइंड बैंक की, लेकिन इतना कुछ गिरा नहीं, लगभग दस परसेंट तक गिरना बाकी है अभी भी। तो जैसे मैंने ऑप्शन Market में इंडसइंड बताया था कि इंडसइंड का देखिए ग्यारह सौ का पुट लीजिए तो उसका लगभग forty six thousand sorry forty six तक प्रीमियम बढ़ चुका है डिपेंडिंग अपॉन प्राइस। तो इंडसइंड बैंक कितना नीचे जाते हैं, तो ये देखिए इंडसइंड बैंक का अगर टारगेट हम रखेंगे तो वन थाउजेंड का आपको कॉल लेना है, सिर्फ वेट करना है, थोड़ा सा गिरने दो दीजिए। अगर थोड़ा बहुत भी इंडसइंड बैंक गिरते तो ज़्यादा से ज़्यादा कॉल के प्रीमियम भी कम होंगे और आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा क्योंकि वन मंथ की एक्सपायरी होती है। तो आपको ये देखिए ध्यान रखना है कि इंडसइंड बैंक में सेलिंग नहीं करनी है अभी भी। इंट्राडे की अगर बात करते हो तो जैसे मैंने बताया कि इंडसइंड बैंक की अगर बात करें तो एक हज़ार बीस और एक हज़ार स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है।
उससे नीचे अगर जा रहा है या फिर उस अराउंड ये स्टॉक है तो शॉर्ट सेलिंग मत कीजिए, बाइंग हो सकती है। तो पुट के झंझट में मत पड़िए। इंडसइंड बैंक के कॉल आप ले सकते हो, लेकिन इंडसइंड बैंक दो परसेंट तक कम से कम गिरने दीजिए, दो या तीन परसेंट अभी भी, तब आप ले सकते हो। मान लीजिए Market में इतनी मूवमेंट ही नहीं रही तो ये गारंटी देता हूँ कि आप ग्यारह सौ का कॉल लीजिए। इंडसइंड बैंक एक या दो दिन में भी इतना बढ़ सकता है, एक ही दिन में इतना बढ़ सकता है, तो ग्यारह सौ का आपको कॉल का भी प्रॉफिट हो सकता है। रही बात बाकी स्टॉक की, तो ये देखिए बजाज फाइनेंस जो इतनी उसने भी बहुत अच्छी मूवमेंट दी दी है। देखिए बजाज फाइनेंस सर्विस लिमिटेड, दोनों ही स्टॉक एक जैसे, इसके आधे प्राइस में बजाज फाइनेंस होता है या फाइ ये बजाज फिन सर्विस लिमिटेड है, वो पाँच परसेंट गिरता है तो ये छः परसेंट, इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन है, दोनों ही स्टॉक आपको उतनी ही मूवमेंट देते हैं। तो ये देखिए इसका क्या करेंगे हम इंट्राडे, ये देखिए अगर इंट्राडे की बात करें, Market अगर पॉजिटिव है तो देखिए टेन थाउजेंड तक ये जाने वाला है, गारंटी देता हूँ। तो आप इंट्राडे मार्जिन भी लेते हो तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपको डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। अगर Market थोड़ा बहुत गिर रहा है तो गलती से भी हाथ मत लगाए, क्योंकि ये स्टॉक अगर गिरेगा तो एट थाउजेंड तक नीचे भी जा सकता है एक दिन में, दस दस परसेंट पंद्रह पंद्रह परसेंट भी नीचे जा सकता है, तो उस चक्कर में मत पड़िए। Market पॉजिटिव क्लोजिंग देता है तो ये देखिए तो टेन थाउजेंड के अराउंड इसकी प्राइस होने वाली है। और सेलिंग प्राइस की अगर हम बात करें तो ये देखिए कितना नीचे जा सकता है एक दिन में, अगर थोड़ा बहुत Market में करेक्शन आते तो नाइन थाउजेंड के अराउंड नीचे जा सकता है। यहाँ आप सेलिंग हो, यहाँ बाइंग सॉरी सेलिंग बहुत करनी चाहिए आपको, और यहाँ बाइंग जो शॉर्ट सेलिंग में बता रहा हूँ। और शॉर्ट सेलिंग कब करनी चाहिए, इन बिटवीन प्राइस भी बहुत अच्छी है आप शॉर्ट सेलिंग के लिए। लेकिन आप देखिए नौ थाउजेंड नाइन थाउजेंड के अराउंड अगर करीब आता है ये, तो आप डेफिनेटली शॉर्ट सेलिंग मत कीजिए, वहाँ से आपको बाइंग ही करनी है एक दिन में। और रही बात अगर कॉल ऑप्शन की, तो इसके कॉल ऑप्शन में देखिए टेन थाउजेंड का जो कॉल है प्रीमियम, वो डेफिनेटली आपको ज़्यादा प्रॉफिट देगा मेरे हिसाब से। अगर Market थोड़ा बहुत पॉजिटिव आ ही जाता है तो ये देखिए मैंने बताया टेन थाउजेंड तक आसानी से स्टॉक जाएगा। अगर Market थोड़ा बहुत गिरता है तो मैंने बताया कि नाइन थाउजेंड का तक नीचे जाएगा ये, तब आपको वहाँ का कॉल लेना चाहिए, डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। लेकिन पुट फिलहाल के लिए मत लीजिए, पुट में थोड़ा बहुत लॉसेस हो सकते हैं।
ये देखिए और भी बहुत स्टॉक है, गेल कंपनी हो गई, रिलायंस, रिलायंस जो मैंने अभी बात की, बैंक में अगर आप करेक्शन करना चाहते हो शॉर्ट सेलिंग के लिए तो एक्सिस बैंक भी है और कोटक बैंक भी है, क्योंकि उनसे मूवमेंट बहुत है। शॉर्ट टर्म की अगर बात कीजिए, किसी को इंट्राडे शॉर्ट सेलिंग इतना आता नहीं या फिर रिस्क बहुत लगती है, तो देखिए शॉर्ट टर्म में आरबीएल बैंक आप ले सकते हो। आरबीएल बैंक में बहुत अच्छे रिटर्न आपको मिल सकती है। करंट प्राइस बहुत अच्छी है, इस प्राइस में भी आप लीजिए लीजिए ऑल टाइम बहुत अच्छी प्राइस है, लगभग 270 के अराउंड आप सेल कर सकते हो, फिर 300 के अराउंड आसानी से स्टॉक जाएगा। और भी बहुत सारे स्टॉक है, लेकिन वीडियो बहुत लंबा होगा इसलिए मैं यहाँ तक ही क्लोज करता हूँ। अगर आपको कोई और दिक्कत आती है, Stock Market हो गया या फिर cryptocurrency, आप मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.